सावनेर पांढुर्णा मार्ग पर हेटी सुरला स्थित क्षेत्र के पूर्व विधायक, मंत्री और प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष रंजीत बाबू देशमुख के राम गणेश गडकरी शक्कर कारखाना राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी के राज्य मंत्री प्राजक्त तनपुरे ने 2007 में हुए लीलाव द्वारा औने पौने दामों पर खरीदी कर आगे के व्यवहार 2010 में पूरे किए थे। इससे लीलाव में नियमों को ताक पर रख व्यवहार किए जाने और कारखाने के खरीद फरोख्त में कारखाने के भूतपूर्व अध्यक्ष रंजीत बाबू देशमुख की भी बड़ी रकम होने या मिलीभगत होने की जानकारी ईडी को प्राथमिक जांच में नजर आई थी।
राज्य मंत्री प्राजक्त तनपुरे के पिता प्रसाद तनपुरे 2004 से 2010 तक एमएससी बैंक के संचालक मंडल में थे। वहीं उनकी Prasad sugar and agro products company द्वारा उक्त कंपनी औने पौने दामों पर बिक्री कराने की खबर ईडी को लगते ही इस संबंध में मुंबई पुलिस के आर्थिक गुना शाखा द्वारा 26 अगस्त 2019 को मामला दर्ज कर जांच शुरू की थी, जिसमें जांच के दौरान अनियमितता का अंदेशा होते ही ईडी द्वारा प्राजक्त तनपुरे के खिलाफ अपराध दर्ज कराकर उच्च न्यायालय के आदेशानुसार आगे की जांच जारी की, जिसके तहत ईडी ने राम गणेश गडकरी शक्कर कारखाना हेटी सुरला तहसील सावनेर जिला nagpur की 90 एकड़ जमीन के साथ ही अहमदनगर की जमीन ऐसे कुल 13 करोड़ 41 लाख रुपए की जमीन कुर्क की। ईडी द्वारा जारी इस कार्रवाई से राष्ट्रवादी कांग्रेस के साथ ही राजकीय महाविकास अघाड़ी को बड़ा आघात पहुंचा है। वहीं महाराष्ट्र राज्य सहकारी बैंक के आर्थिक घोटाले के चलते उक्त कार्रवाई जारी है, ऐसी जानकारी निकल कर आ रही है। साथ ही इस कंपनी के पूर्व अध्यक्ष और कांग्रेस के कद्दावर नेता रंजीत बाबू देशमुख और उनके सुपुत्र भूतपूर्व विधायक आशीष देशमुख और उनके तक्षशिला सिक्योरिटीज पर भी आंच आने की संभावना को नकारा नहीं जा सकता। मनी लॉन्ड्रिंग के विषय में ईडी द्वारा इस कार्रवाई के चलते फरवरी माह के तीसरे हफ्ते में भी ईडी के जांच अधिकारियों ने राम गणेश गडकरी शक्कर कारखाने में भीड़ दिए जाने की जानकारी और दिनांक 28 फरवरी को हुए इस जमीन कुर्की के कार्रवाई पर हमारे स्थानिक संवाददाता ने घटनास्थल पहुंचकर वहां उपस्थित सुरक्षा सैनिक और अन्य लोगों से बातचीत की। साथ ही भूतपूर्व विधायक आशीष बाबू देशमुख से भी फोन पर बातचीत करने की कोशिश की, लेकिन उनसे बात नहीं हो पाई। सावनेर से INBCN NEWS के लिए संवाददाता किशोर ढुंडेली की रिपोर्ट।